Let me know in the chat box. Yes yes, good morning, good morning. तो चलिए बढ़ चला जाए आज के सत्र की तरफ। सभी लोगों का स्वागत है आज के सेशन में। मैं बता दूं आपको स्टूडेंट्स, Current Affairs का सेशन 1 और 2 मार्च का हम लोग साथ में ले रहे हैं आज की तारीख में, फ्राइडे एंड सैटरडे का। This is doctor Anurag Singh, a passionate UPSC mentor and expert in the field for the past almost 12 years in the field in offline mentoring and past 4 years in online mentoring upon various edtech platforms. At present, I am director at IAS Toppers Mantra Coaching Institute based in Pune. तो चलिए आगे बढ़ने से पहले बताइए स्टूडेंट्स, आवाज आ रही है क्या? सब कुछ ठीक है? पेन पेपर निकाल लीजिए, 3-4 कलर के पेन निकालिए, Current Affairs की कॉपी निकालिए और सिलेबस निकालिए जीएस का, उसके बिना तैयारी अधूरी है। तो चलिए बढ़ चला जाए आज के सत्र की तरफ। बहुत इंटरेस्टिंग सेशन होने वाला है, that I can promise all of you students with some news of the Hindu, Live Mint, Financial Express and Indian Express. और एक और बढ़िया न्यूज है आप लोगों के लिए, इस हफ्ते यानी आने वाले हफ्ते में एक बड़ा फ्री सेशन होने वाला है Current Affairs का, लगभग 10 से 12 घंटे का continuous. I am going to take it. मैं शेड्यूल कर दूंगा सेशन और आपको मालूम चल जाएगा मंडे मॉर्निंग में 21 दिन होने वाला है। I am fit and fine and I hope all of you are fit and fine. चलिए बढ़ चलते हैं स्टूडेंट्स आज के सेशन की तरफ। तो आज के सेशन में मैं बता दूं that PDF कल के Current Affairs के सेशन का मैंने पुटअप कर दिया था। कल सेशन नहीं हो पाया था, but I had put up the PDF of Current Affairs on this Telegram channel. Telegram channel follow कीजिए for further updates. Telegram channels के लिंक दिए गए हैं स्टूडेंट्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और ये मेन टेलीग्राम चैनल है ias toppers mantra Pune. Okay, चलिए बढ़ चला जाए। तो रेडी हैं आप लोग स्टूडेंट्स, पेन पेपर और जीएस सिलेबस लेकर? चलिए देखा जाए क्या क्या इंपॉर्टेंट है। एडमिशन को लेकर कोई भी डाउट्स एंड क्लैरिफिकेशंस रहे, triple nine triple eight seven three five four, triple nine triple eight seven three five eight पर संपर्क कर लीजिएगा। आइए UPSC state PCS prelims corner में सबसे पहले आगे बढ़ा जाए। पहला न्यूज ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर। Largest recorded wildfire in state history scorches Texas Panhandle. Okay, wildfire, देखिए आग लगी हुई है टेक्सास में। टेक्सास कहां पर है स्टूडेंट्स? ये देखिए टेक्सास में आग लगी है, हालत खराब है टेक्सास की। कहते हैं कभी डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि क्लाइमेट चेंज डेवलपिंग कंट्रीज के लिए है। वाकई में अगर अमेरिका डेवलपिंग कंट्री है तो वाकई में सही बात है, और अगर अमेरिका डेवलप्ड कंट्री है, हम सभी मानते हैं डेवलप्ड कंट्री है, तो climate change is here for everyone. I hope you agree. So have a look, ये देखिए यहां पर वीडियो देखिए वाइल्ड फायर का जो टेक्सास से आ रहा है स्टूडेंट्स आपके सामने, ये देखिए हालत खराब है टेक्सास की, आग लगी हुई है, भीषण आग, ये देखिए, और इस भीषण आग में तहस नहस होता सब कुछ, ये देखिए हालत खराब है Texas state, United States of America. You can see it here students. Texas कहां पर है देख लीजिए, टेक्सास में कहां पर आग लगी है, पैन हैंडल एमरीलो करके सिटी है, नोट कर लीजिए स्टूडेंट्स, ये देखिए। Yes yes, good morning, good afternoon. Video देखकर आप लोग बताइए क्या आपको नहीं लग रहा बहुत भीषण आग है? Tell me students. Panhandle Amarillo is the city where this fire has come out. Texas, Texas में देखिए एमरीलो, ये देखिए यहां पर पैन हैंडल करके डिस्ट्रिक्ट है वहां पर, ये देखिए पैन हैंडल टेक्सास, ये देखिए। ऐसा नहीं कि यहां पानी की कमी है, देखिए Ogallala aquifer is one of the world's largest aquifers inside Panhandle, नीचे पानी है लेकिन भीषण आग स्टूडेंट्स। आप बताइए, ये देखिए, ये फिर से आग देखिए, आपको समझ में आ जाएगी कंडीशन क्या है यहां पर, ये देखिए, have a look. So this is the condition, aquifer is there in that belt. Still we are having one of the most uh, uh, widespread uh, wildfires occurring in Texas. Texas का vegetation इसके लिए responsible students. Vegetation ही नहीं, अगर wildfire की बात करें, आग सब जगह लगी हुई है। Yes, तो एक फायर ट्रायंगल घोषित किया था यूएनईपी ने last year, United Nation Environment Programme, और आपका एक होमवर्क है। मैंने ये दसियों बार टॉपिक पढ़ाया, इस बार अगर मेंस में आ जाएगा चांसेस पूरे बन रहे हैं। जीएस पेपर वन ज्योग्राफी में, जीएस पेपर थ्री इकोलॉजी एनवायरनमेंट में वाइल्ड फायर पर पूरे चांसेस हैं, कॉजेस या फैक्टर्स बिहाइंड इट। तो मैंने शायद आप लोगों को बताया था स्टूडेंट्स वाइल्ड फायर्स के लिए फायर ट्रायंगल द कॉजेस, आज आपका होमवर्क है फायर ट्रायंगल बनाना है आप लोगों को। ये देखिए थ्री फैक्टर्स, वेदर ये देखिए, फ्यूल ये देखिए, वहां का सॉइल कैसा है, वहां का वेजिटेशन कैसा है, ये देखिए। क्लियर? मुझे बताइए, weather, fuel and apart from this the terrain and the slope, ये देखिए जियो मॉर्फोलॉजी, ये देखिए। आज कोशिश कीजिएगा बनाने का फायर ट्रायंगल और Answer Writing Group पे आप लोग पुटअप कीजिएगा।
Are all of you ready for the challenge? Let me know in the chat box students, मुझे बता दीजिए। फायर ट्रायंगल के लिए रेडी हैं आप लोग? फायर ट्रायंगल बनाकर पुट अप करा, देखते हैं किसका आंसर बेहतरीन बनता है। ये देखिए panhandle, very very important place out here. यहां पर ओगालाला एक्वीफर नोट कर लीजिए, जब इतना ज्यादा नोट किया तो ये भी नोट कर लीजिएगा, Ogallala aquifer is one of the world's largest aquifers expanding this belt. ये देखिए, and it fulfills the irrigation needs and drinking water needs of many of the districts of Texas. Texas की बाउंड्री मेक्सिको के साथ लगती है और यहां पर एक रिवर है, रिवर रियो ग्रैंडी, नोट कर लीजिएगा। टेक्सास का वेजिटेशन इंपॉर्टेंट है students, vegetation is towards female या वेजिटेशन मैं बता दूं इसका vegetation, it's deciduous grasslands, deciduous plus grasses plus apart from this मैं बता दूं deciduous grasses and seasonal vegetation होता है इस जगह पर। ये देखिए यहां पर रैंचिंग होती है, अगर कैटल रखी जाते हैं तो रैंचिंग, ये देखिए क्योंकि बड़े बड़े जमीन के प्लॉट्स हैं लेकिन वेजिटेशन बहुत स्पार्स है यहां पर। Density of population is very low in this belt and Texas famous cities Houston, ये देखिए ह्यूस्टन, फोर्ट वर्थ, फोर्ट वर्थ, डलास, ये देखिए क्या क्लियर है स्टूडेंट्स, मुझे बता दीजिए। देखिए टेक्सास वही राज्य है, this is the first state, this was the first state in the world in fact from where the crude oil prices were set up after the end of the First World War at the global level. Texas के ऊपर एक क्रूड ऑयल का टाइप भी है, West Texas Intermediate, WTI, West Texas Intermediate. UPSC 2020 prelims question, अगस्त में एग्जाम, और उस एग्जाम में WTI क्या है, क्रूड ऑयल का टाइप है, क्योंकि ये नेगेटिव टेरिटरी में रीन कर रहा था इसका प्राइसेस, नेगेटिव प्राइसेस, यस। उस समय कोई बोलता, ये तारीख क्या थी मैं बता दूं, 2020, 20 अप्रैल, 20 या 21 अप्रैल 2020। कोई पूछता कि क्रूड ऑयल का नेगेटिव प्राइस का मतलब क्या है, तो सवाल यही रहता दैट तेल भी ले जाओ, मैं पैसा भी दूंगा तुम्हें, minus forty dollars per barrel. That was it. Let's proceed students. The first topic done. Topic number 2, Senegal. At least 24 dead as migrant vessel sinks off Senegal's coast. Senegal, a very very important country out here. देखिए in West Africa, Senegal, जिसके अंदर एक कंट्री है the Gambia. The Gambia, capital Banjul. The Gambia was in news for the cough syrup incident happened in 2023. Do you agree? Tell me. फिलहाल सेनेगल कैपिटल दकर, अटलांटिक कोस्ट पर, और नाव कहां डूबी है देख लीजिए, सेंट लुइस करके जगह है यहां पर, सेंट लुइस, यहीं पर नाव डूबी है। माइग्रेंट्स, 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 यस।
Saint Louis. Clear. Senegal हो गया, वाइल्ड फायर हो गए, ये देखिए। आइए आगे बढ़ा जाए। Topic number 3, amid road tourist resorts at Rushikonda in Vizag inaugurated. Visakhapatnam, Rushikonda beach news में क्यों? पिछले 3 साल से न्यूज में। ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन याद है कुछ? नहीं है तो बता दिया जाए यहां पर आप सभी लोगों को। ये है पीआईबी का न्यूज लास्ट ईयर का, ये देखिए। The Thundi beach is one of the most pristine. Thundi beach के बारे में आया था, ये देखिए। द अदर बीचेस देखिए, थुंडी, कदमत बीच इसके बारे में आया था। The other Indian beaches in the blue list are Shivrajpur Gujarat, Ghoghla Diu, Kasaragod and Padubidri Karnataka, Kappad Kerala, Rushikonda Andhra Pradesh. Noted down, very important. Rushikonda hills, Rushikonda beach, Vizag, Visakhapatnam. Visakhapatnam का ओल्ड नेम वाल्टेयर। 1933 में ये सी पोर्ट बनाया गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा, ये देखिए 1933। यस, ये देखिए, last year we celebrated 80 years of Visakhapatnam, Waltair. Yes, तो क्या ये क्लियर है मुझे बताइए स्टूडेंट्स। ये देखिए आज आपका होमवर्क है, टास्क है भाई। टास्क कौन कौन करेगा मुझे बताइए, तुरंत हाथ रेज कीजिए चैट बॉक्स में। आज इंडिया का मैप बनाना है हाथ से, यस, और मींस खरीद कर नहीं लाना, प्रिंट आउट नहीं निकालना है, हाथ से बनाकर मैप और सारे ब्लू फ्लैग बीचेस आपको मार्क करने हैं। और स्पेशली आपको फोकस करना है यूनियन टेरिटरीज के बीचेस के ऊपर। क्लियर है मुझे बताइए फटाफट। ये देखिए union territories and eastern coast beaches, that's it. आइए आगे बढ़ा जाए अगले टॉपिक की तरफ। जीएस पेपर 3 इकोलॉजी एनवायरनमेंट का न्यूज स्टूडेंट्स, डिटेल्ड न्यूज। आइए देखते हैं। लेपार्ड सेंसस हुआ है, यह है लेपार्ड। लेपार्ड के बारे में आपने कब पढ़ा था मुझे बताइए आप लोग। लेपर्ड भी one of the big cats students. Yes yes, Akshaya, Mukesh, Komal, all of you will do it. Yes yes, good afternoon all the newcomers, जय हिंद। यस, तो ये देखिए, India conducts fifth cycle leopard population estimation. फिलहाल लेपर्ड के बारे में कुछ पुरानी खबर देख लीजिए स्टूडेंट्स आप लोग, फिर हम नई खबर पर आएंगे। ये देखिए, explained India's global initiative to save the big cats, date 12 अप्रैल 2023। शायद यही था, 12 से 14 अप्रैल के बीच का ये न्यूज है, देखिएगा। एक्सप्लेन्ड यानी एक साल पहले का लगभग। India's global initiative to save the big cats, what will be the role of International Big Cats Alliance और IBCA, who can be a member of global bloc. और यहीं पर आपने कुछ पढ़ा था स्टूडेंट्स, ये देखिए यहां पर apart from the cheetah what are the big 7 cats. ये देखिए चीता के अलावा tiger, lion, jaguar, leopard, leopard, Panthera pardus, very very important students. Vulnerable status noted down.
जैगुआर को रिजेंबल करता है। जैगुआर का ही फोटो देख लीजिए भाई, ये देखिए जैगुआर को, ये भाई साहब को देखिए और इन्हें देखिए, क्लियर। तो जैगुआर देख लिया, देखिए जैगुआर में largest cat in the Americas jaguar आ सकता है स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में। इंडिया में सबसे क्लोजेस्ट रिजेम्बलेंस किसका है? लेपर्ड का। देखिए Panthera pardus, similar in appearance to jaguar with a rosette patterned coat, the leopard was described by Jim Corbett as the most beautiful of all animals, the most adaptable of all big cats. यही आपने लास्ट ईयर भी पढ़ा था, दोबारा पढ़ रहे हैं। पेयर्स में अगर आ गया तो याद रखिएगा इसे। और डिफरेंट सेवन बिग कैट्स यहां दिया हुआ है, देख लीजिएगा, ये सारे बिग कैट्स है। देखिए चीता अकाइनोनिक्स फैमिली से बिलोंग करता है, देखिए अकाइनोनिक्स जुबैटस। उसके पहले देखिए प्यूमा, ये देखिए ये भी अमेरिका का है, देखिए एंडीज में पाया जाता है। पता है ये मेसो अमेरिकन सिविलाइजेशन का एक फ्लैगशिप एनिमल रहा करता था। मैं बता दूं आप, इंकास, मेस्टिजोस, मायंस, इन सभी का अगर पढ़िएगा इतिहास तो आपको इस एनिमल का स्टेटस वहां नजर आएगा। ये देखिए snow leopard, you can know about this students, it has the longest tail of all the big cats. ये देखिए state animal of Ladakh and Himachal Pradesh, Bishkek declaration आपने पढ़ा होगा। Leopard, jaguar, lion and tiger. तो ये तो आपने लास्ट ईयर पढ़ा था स्टूडेंट्स। अब आइए इस साल का न्यूज देखा जाए। ये देखिए ये है न्यूज, ये पीआईबी का न्यूज मैंने अटैच कर दिया 29 फेब 2024 10:48 एएम। ये देखिए यही न्यूज आया है the Hindu में और लाइव मिंट में। Fifth cycle leopard population estimation was carried out by NTCA, very important, National Tiger Conservation Authority plus Wildlife Institute of India, both of these are involved in leopard census as well. Note it down. कोई अलग नहीं है यहां पर एजेंसी, यही दो एजेंसीज काम करती हैं। And India's leopard population is estimated at 13,874. Numbers are not important, but Central India is one of the key areas of leopard population and Madhya Pradesh has largest population. देखिए यहां पर लिखा हुआ स्टूडेंट्स, यहां पर मध्य प्रदेश लार्जेस्ट पॉपुलेशन, देखिए यहां पर होगा कहीं पर लिखा हुआ, टू मिनट्स, मध्य प्रदेश कहां चला गया भाई? यस 3907, देखिए सेंट्रल इंडिया ओवरऑल 8820। अब सर नंबर क्या इंपॉर्टेंट है? नहीं, लेकिन ग्रास्प कर लिया यहां पर, आपको ग्रास्प करना है कि almost half of the leopards, more than half of the leopards are in central India. 13874 में 8801 के आसपास, 50% से ऊपर कहां पर है? सेंट्रल इंडिया में। वेरी इंपॉर्टेंट, ये देखिए Tiger reserves with higher highest leopard population are Nagarjuna Sagar Srisailam tiger reserve, followed by Panna and Satpura, very important. और Nagarjuna Sagar Srisailam tiger reserve is having the highest, highest या लार्जेस्ट, सॉरी लार्जेस्ट कोर एरिया, ये देखिए कोर हैबिटेट ऑफ टाइगर, ये देखिए। क्या ये क्लियर है मुझे बता दीजिए स्टूडेंट्स। तो आज मैप पे ये भी मार्क कर लीजिएगा, क्लियर हो जाएगा इतना मुझे बताइए स्टूडेंट्स। तो ये फिफ्थ साइकिल कैरी आउट किया गया। Non forested habitats, arid and high Himalaya above 2000 metres of sea level were not sampled, वहां पाया भी नहीं जाता है ये बिग कैट्स में, नीचे पाया जाता है स्टूडेंट्स, ये देखिए। लेकिन सबसे बड़ी बात है, it is found not only in the forest, forest के अलावा ये ग्रासलैंड्स में भी पाया जाता है, इसलिए इसे अडेप्टेबल कैट कहते हैं। एग्रीड, अडेप्टेबल नोट कर लीजिएगा। सो दैट्स इट, यहां अटैच किया गया, देख लीजिएगा। Stable population, big role of under unrestrained poaching plays big role in decline of Odisha's leopards. ये देखिए पोचिंग, वाइल्ड लाइफ क्राइम को लेकर न्यूज आया students, wild life crime instance note कर लीजिएगा उड़ीसा का। ये देखिए स्टेट ऑफ लेपर्ड रिपोर्ट में ही आया है। सिमलीपाल और Satkosia, very important, Simlipal tiger reserve, Simlipal biosphere reserve, Simlipal कहां पर है? Mayurbhanj district. And second Satkosia कहां पर है? महानदी रिवर। सतकोसिया मतलब सात कोस, ये देखिए सेवन कोस डिस्टेंस गॉर्ज है महानदी रिवर का उड़ीसा में, वहीं पर सतकोसिया टाइगर रिजर्व डिक्लेयर किया गया है। चलिए आगे बढ़ा जाए, इस कहानी से आगे बढ़ते हैं। अटैच कर दिया पूरा इंफॉर्मेशन, देख लीजिएगा आप लोग भाई। Next, India to establish green light given by Union Cabinet to set up global big cat alliance. अभी ग्रीन लाइट दिया गया परसों, ये देखिए ग्रीन लाइट का मतलब होता है गो अहेड एस्टैब्लिश। ये देखिए The Union Environment Ministry plans to set up and coordinate an international Big Cat Alliance along the lines of International Solar Alliance, ISA से सीख लेकर International Big Cats Alliance. ISA climate change में है, ये देखिए क्लाइमेट क्लाइमेट चेंज मिटिगेशन, ये देखिए एग्रीड। और international big cats alliance biodiversity protection में है। बस एक और अलायंस छूटा हुआ है, सिस्टर कन्वेंशंस में। ये देखिए, ये this is related with UNF triple C, agreed. This is related to CBD, convention biological diversity. तीसरा सिस्टर कन्वेंशन कौन सा था जो रियो समिट में साइन किया गया था? UNCCD, United Nation Convention to Combat Desertification. India को सभी कोई स्टेप लेना है, लेगा इंडिया, देखिएगा अगले एक साल के अंदर। You see it. Is it clear? Can we proceed ahead students? आइए आगे बढ़ते हैं। Next topic, detailed environment ecology, topic number 2, sea slug. Zoological Survey of India names a newly discovered sea slug after President Shrimati Draupadi Murmu. ये देखिए, Melanoclymus Draupadi was named in a scientific paper by researchers and uh, Zoological Survey of India ने ये नया मराइन स्पीसीज मेंशन किया है। देखिए, Zoological Survey of India, have a look, established 1 July 1916। ये देखिए, premier Indian organisation in zoological research and studies, ये देखिए, एंड हेडक्वार्टर्स कलकत्ता। इसका background, Asiatic Society of Bengal founded by Sir William Jones 15 Jan 1784, noted down. ये देखिए, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल से रिलेशन है इसका, नोट कर लीजिएगा। क्लियर? और तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट देखें यहां पर students, have a look, sea slug होता क्या है? Sea slug is a common name for marine gastropods which do not have external shell. UPSC पूछ देगा सवाल, consider the following animals, which of them don't have a shell. मैं बता दूं ये सी स्लग किसमें आता है? मोलस्का में आता है। मोलस्का, ये देखिए, नाम सुना है आपने मोलस्का का? ये एनिमल किंगडम का एक फाइलम है, phylum Mollusca. Do you know the name? Tell me students, give me some of the examples of phylum Mollusca in the chat box. तो फाइलम मोलस्का में सी स्लग रहता है and they don't have, they are one of those species of Mollusca which don't have a shell. तो ये don't have a shell, UPSC सवाल पूछ देगा ऑड वन आउट निकालने के लिए। ये देखिए, इनके ऊपर कवरिंग नहीं होती, they are soft bodied animals, phylum Mollusca, very important. आइए आगे बढ़ा जाए। क्या क्लियर है स्टूडेंट्स, मुझे बताइए। नेक्स्ट, ये देखिए टॉपिक 3, सोसाइटी इन एनिमल्स। देखिए society, elephants take dead calves to the buried to be buried in untrodden paths, study says. दुख भरी कहानी है, आइए देखा जाए। Elephants in the eastern Himalayan flood plains bury their calves in a legs upright position, a new study has found. This clearly shows society exists among animals too. They also have emotions. And elephants are one of the most intelligent animals. Yes, mammals. Miss, one of the most intelligent are elephants.
Uh, through long-term observation, the researchers also found that elephant herds tend to avoid the paths where the carcasses were buried and take parallel routes. ये देखिए है, जानवरों के बारे में समझना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि अपने डेवलपमेंट के पाथ पर लोग इतने आगे बढ़ जाएं कि तहस नहस करते चले जाएं सबको, नहीं, बिल्कुल नहीं। Rampant environment changes and forest destruction, destruction have pushed Asian elephants, Elephas maximus, and their African counterparts, Loxodonta africana, to explore human spaces to fulfill their dietary and ecological requirements. ये देखिए, और यही वजह इनका बिहेवियर चेंज कर रहा है। इस बिहेवियर को नोवेल एलिफेंट बिहेवियर कहा जा रहा है। नोवेल, नोट कर लीजिएगा ये वर्ड, नोवेल बिहेवियर, नया, जो अभी तक देखा नहीं गया था। ये देखिए, very important students, note it down, novel elephant behaviour. आइए अब आगे बढ़ा जाए। GS paper 2 Indian polity, environment ecology में बिग कैट्स पढ़ा आपने, आपने पढ़ा एलिफेंट बिहेवियर, आपने पढ़ा सी स्लग। क्या क्लियर है यहां तक? एक इंस्टीट्यूशन आपको आज नजर आ गया, जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। दो और इंस्टीट्यूशंस नजर आए, एनटीसीए और wild life institute of India. तीन इंस्टीट्यूशंस आज आपके माइंड में चले जाने चाहिए अंदर। आइए आगे बढ़ते हैं, next topic, Indian polity and constitution, GS paper 2, informal waste picker. कल आर्टिकल आया था, कल इंटरनेशनल वेस्ट पिकर्स डे था, मार्च 1 तारीख को। The waste pickers across the world paid homage to fellow pickers who were murdered in Colombia in 1992. The world of waste pickers. We say now that we are suffering from numerous problems. Now, can you imagine the problems being faced by these waste pickers across the world? Tell me. इसी, इन्हीं के ऊपर ये आर्टिकल लिखा है। Neethi P is a senior researcher at the Indian Institute for Human Settlements, Bengaluru, and Drupad U, intern at Indian Institute for Human Settlements. चौथा एजेंसी न्यूज में, Indian Institute of Human for Human Settlements, very important. तो क्या वेस्ट, जो वेस्ट वैल्यू चेन इकोसिस्टम है, क्या उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं वेस्ट या रैग पिकर्स इनफॉर्मल? यस। आइए पहले इनके बारे में देखा जाए। The world of the informal waste picker, who is an often forgotten, hyper marginalized worker cohort in the waste value chain ecosystem and an indispensable but invisible part of waste management systems in India, needs to be understood. Indispensable but invisible, क्या बात है। इसे कहते हैं भाषा। उसके बिना काम भी नहीं चलेगा, लेकिन उसे देखना पसंद नहीं करते हैं the so called developed citizens. That's it.
The ILO defines informal sector in waste management as individuals or small and micro enterprises that intervene in waste management without being registered and without being formally charged with providing waste management services. ये देखिए, रजिस्टर्ड नहीं है, स्मॉल स्केल सेक्टर में काम कर रहे हैं, या जो मजदूर हैं जो काम कर रहे हैं रैग पिकर्स के रूप में on behalf of some agencies, that's it, unregistered. These workers are the primary collectors of recyclable waste, playing a critical role in waste management, collecting, sorting, trading and reinserting discarded waste back into the economy. क्या बात है, इनका रोल देखा जाए, ये देखिए इनका रोल देखा जाए, कलेक्टिंग, सॉर्टिंग, क्या बात है, कलेक्टिंग, सॉर्टिंग, ट्रेडिंग, क्या बात है, reinserting it back into the economy, इसे कहते हैं, इसे कहते हैं three R approach, reduce, reuse, recycle. सुना है आप लोगों ने? मुझे बताइए, इन्हीं के कारण हो रहा है ये सब कुछ। Data, what the data shows, देखिए यहां पर data shows informal waste pickers, ये देखिए 2% ऑफ अर्बन पॉपुलेशन ग्लोबली इसमें एम्प्लॉयड है। स्लम एरियाज के लोग, स्लम्स वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, ये देखिए slums are involved in this, yes. On average, an indi-, individual waste picker collects 60 to 90 kilograms of waste a day in 8 to 10 hour span of time. Hazardous work. Problems. पहला problem, slums. Second problem, hazardous work. ये देखिए, hazardous है कि नहीं मुझे बताइए स्टूडेंट्स, ये देखिए क्यों? Infections can come up, ये देखिए infections, allergies, ये देखिए poisons, ये देखिए injuries, ये देखिए, नोट करते जाइए फटाफट भाई। Injuries, infections, allergies, poisons and health risk are worsened. The health risk, this worsens their health risk, compromises income, lower social status. Yes, lowering of social status. क्या बात है, तीसरा point, lowering of social status. ये देखिए, ये देखिए, नोट कर लीजिएगा। सवाल यही है कि बार-बार कहा जा रहा है एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी लाया जाए इंडिया में, ईपीआर। ईपीआर को लेकर क्या है ईपीआर और क्या टॉपिक आया था पहले, last year again the same topic, April month 2023 discussed. अप्रैल नहीं, ये अगस्त की बात है। Yes, affecting the ban on single use plastics, अगस्त 2023। ये देखिए यहां पर single use plastics impacting the environment, amended rules, alternatives available, ये देखिए। और यहीं पर आया था ईपीआर। व्हाट इज ईपीआर, देख लीजिए स्टूडेंट्स यहां पर।
एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब होता है जो प्रोड्यूस कर रहा है, जो इंपोर्ट कर रहा है और जो बना रहा है ऐसी चीजें, देखिए वो अल्टीमेटली डिस्पोज एंड रिसाइकल का सारा काम उसी पर आएगा। नहीं आएगा तो आप पे कीजिएगा। EPR is always linked with triple P, polluter pays principle. ये देखिए, पॉल्यूटर जो पॉल्यूट करेगा वो पे करेगा। क्या ये सुना है आपने? मुझे बताइए students, tell me the chat box. ये देखिए, should it come in the country? Yes. पता है इससे फायदा क्या होगा? रजिस्ट्रेशन हो जाएगा ये इनफॉर्मल वेस्ट पिकर्स का, इनकी लाइफ थोड़ी सुधर जाएगी, इन्हें सोशल सिक्योरिटी मिल जाएगा। They will get 3 और 4 advantages. First, they will be registered, they will get some social security measures, their life will improve a lot, and they will be regarded as an indispensable part of Indian economy. Yes, that's it. Extended producer responsibility. I have attached the whole topic of single-use plastic out here. देख लीजिएगा आप लोग। So EPR has gained traction in India. Coming back to this article, it means to enhance plastic waste management. It transfers the responsibility of waste management from municipal authorities to commercial waste producers accountable. ये देखिए, and holds the commercial waste producers accountable. Very important topic. EPR seems promising. And इससे पता है क्या होगा? Social inclusion. यही तो मैं कह रहा था। EPR लाने से फायदे क्या हैं वेस्ट पिकर्स के लिए? वेस्ट पिकर्स फायदे आइए देखते हैं। पहला, रजिस्ट्रेशन एंड इंक्लूजन। ये देखिए, एग्री कर रहे हैं? मुझे बताया जाए भाई फटाफट चैट बॉक्स में। सेकंड पॉइंट ये देखिए, second point, this social security measures, ये देखिए for them. Third point, third point, accountability of the polluters, accountability of the polluting companies, ये देखिए polluting companies. And fourth point, fourth point, better social status, ये देखिए। एग्रीड ना? मुझे बताइए स्टूडेंट्स, लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी बढ़ जाएगी भाई, ये देखिए यहां पर। लेकिन दुख की बात, यहीं पर एंड हो रहा है ये पूरा आर्टिकल। दुख की बात, The EPR guidelines 2022 published by the Ministry of Environment, Forest and Climate Change has ignored the role of informal waste pickers in waste management. चिंता की बात, क्या इन्हें इंक्लूड किया जाना चाहिए? इनके लिए क्या मेजर्स लेने चाहिए? मुझे बताइए चैट बॉक्स में फटाफट आप लोग। Should they be included in any discussion over waste picking and rag picking and EPR and PPP? Tell me in the chat box.
यही है स्टूडेंट्स पूरी कहानी। इसमें कुछ कुछ फैक्ट्स भी आ रहे हैं। Globally waste pickers collect and recover up to 60% of all plastic which is then recycled. World Economic Forum के रिपोर्ट में आया था। एंड साथ में जनवरी 6 is plastic overshoot day, note कर लीजिएगा। ये देखिए, for India, a country that is already amongst the 12 countries responsible for 52% of world's mismanaged waste. Note कर लीजिएगा इसे, have a look. चलिए आगे बढ़ा जाए अगली कहानी की तरफ। तो यहां से क्या पढ़ा आपने और क्या सीखा और क्या सवाल निकल सकते हैं, मैं लिख दे रहा हूं यहां पर। पहला, इनफॉर्मल वेस्ट पिकर्स, आपका ये होमवर्क रहेगा आज Answer Writing Group में डालने के लिए। रोल, ये देखिए role and formalisation, EPR and formalisation, इनका फॉर्मलाइजेशन करने से इन्हें क्या-क्या फायदे आएंगे, एडवांटेजेस। ये दोनों चीजें हम लोगों ने पढ़ा अभी। Will you do this? Tell me in the chat box, students. I'll frame a question and put it in the Answer Writing Group today after the session. आइए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। नेक्स्ट टॉपिक, सेशन कैसे चल रहा है बता दिया जाए भाई। Next topic is very very important students, just a minute, clear? चलिए आगे बढ़ा जाए, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक देखिए, एक सवाल मैंने पुटअप किया है, what do you understand by extended producer responsibility, आपका ये होमवर्क रहेगा। Next, next topic, cross voting Rajya Sabha elections Himachal Pradesh. Cross voting मतलब पता है मुझे, बताइए स्टूडेंट्स, आप किसी और पार्टी के हैं, किसी और पार्टी के कैंडिडेट को वोट दे दिया। आइए देखते हैं। Clear, EPR is not successful in India Mukesh, let me tell you. ऐसे ही आ गया है, मींस पेपर आ गया है, पॉलिसी आ गई है, इंप्लीमेंट नहीं हुआ है। Cross voting Rajya Sabha elections explained, ये देखिए, 6 Congress MLAs who cross voted in Himachal Pradesh Rajya Sabha elections disqualified from the state's legislative assembly. What does the 10th schedule specify? Note कर लीजिए यहां पर, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक।
The story so far, कहानी अब तक। हिमाचल प्रदेश में राज्यसभा के लिए इलेक्शंस हुए। राज्यसभा के इलेक्शंस इनडायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं, आपको पता है स्टूडेंट्स। मुझे बताइए चैट बॉक्स में इनडायरेक्ट, ये देखिए क्लियर। एंड इनडायरेक्ट का मतलब होता है क्लियर कट दैट दैट जो जिन लोगों को हम लोगों ने चुना है as member of legislative assembly in the state, they will choose the members of Rajya Sabha. That's it, indirect. Article 80 of the Constitution, representatives of each state to the Rajya Sabha are elected indirectly by the elected members of their legislative assembly. देखिए लिखा हुआ है यहां पर आर्टिकल 80 में, very important, note it down. अच्छा, राज्यसभा में सीट्स कितने अलॉट किए गए डिफरेंट स्टेट्स को, ये कौन से शेड्यूल में दिया गया, मुझे फटाफट चैट बॉक्स में बताइए। Schedule, let me know. The polls for Rajya Sabha will be required only if the number of candidates exceed the number of vacancies. मैं बता दूं, नहीं तो जो लोग खड़े हो रहे हैं इलेक्शंस में, अगर जितनी वैकेंसीज है उतने लोग खड़े हो रहे हैं डिफरेंट पार्टी से, तो बाय डिफॉल्ट अंडरस्टूड रहता है कि इलेक्शन नहीं होगा। 1998 तक राज्यसभा इलेक्शंस पे कभी डिस्कशन नहीं हुआ, डिबेट नहीं हुआ, क्योंकि क्योंकि जितनी सीट्स होती थी उतने ही लोग खड़े होते थे। ये देखिए पार्टीज में इतना सामंजस्य था, कोऑर्डिनेशन था इतना। 1998 for the first time problems came up because in June 1998 Rajya Sabha elections, Maharashtra witnessed cross voting that resulted in the loss of Congress party candidate. ये देखिए क्रॉस वोटिंग शुरू हो गया। उस समय तक इलेक्शंस सीक्रेट बैलेट में होल्ड होते थे, यानी आपने जाकर वोट कर दिया, आप एमएलए हैं और चुपचाप आकर बैठ गए, कोई पूछा नहीं, सामने वाला हार गया। उसके बाद दिक्कत शुरू हुई। Let's see students, in order to rein in the MLAs from such cross voting, हो सकता है ना क्रॉस वोटिंग, आप कांग्रेस के एमएलए हैं, आपने बीजेपी के कैंडिडेट को राज्यसभा के लिए वोट दे दिया, जैसा हिमाचल में हुआ अभी, या आप बीजेपी के हैं, आपने कांग्रेस के कैंडिडेट को वोट दे दिया, तो दिक्कत की बात है। पता है क्यों? देखिए यहां पर स्टूडेंट्स, हिमाचल प्रदेश की कहानी देखिए यहां पर, यह है जनता, द कॉमन मैन, ये देखिए इसने चूज किया एक एमएलए को, MLA is from a party A, ये एमएलए ने चूज किया राज्यसभा के एमपी को, ये देखिए वोट दिया, who is from party B. Is this against the wishes of the common man? Tell me students in the chat box. Let me know.
क्या ये गलत है मुझे बताइए? गलत है ना, क्योंकि इसने आपको पार्टी ए के लिए खड़ा किया है, आप पार्टी बी को आगे भेज रहे हैं तो दिक्कत की बात है। और यहीं पर पहली बार ये क्रॉस वोटिंग 1998 में ये कंसेप्ट सामने दिखाई, देखिए कि पार्टी के लीडर पार्टी के विप के खिलाफ में वोट देना, उसके ऑर्डर के खिलाफ में वोट देना, ये देखिए। इसीलिए 2003 में the RP Act was amended. Representation of the People Act 1951 was amended in 2003. Section 59 of the Act was brought out, amended to provide that voting in elections to Rajya Sabha will be through an open ballot. ये देखिए, उस समय तो सीक्रेट बैलेट था, वोट दे दिया, दूसरे पार्टी का इंसान जीत गया, फिर दोष देना शुरू, इसने दिया है वोट उसे, उसने दिया है वोट उसे। तो आरपी एक्ट में लिख दिया गया ओपन बैलेट, दिखा कर देना पड़ेगा, मीन्स ऐसे लिख दिया वोट, ये देखिए जाकर डाल दिया बैलेट बॉक्स में। Clear? The MLAs of political parties are required to show their ballot paper to the authorized agent of the party. ये देखिए, Independent MLAs are barred from showing their ballots to anyone. ये देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है स्टूडेंट्स, ये लिखा हुआ है आरपी एक्ट में, इंडिपेंडेंट एमएलएज को नहीं दिखाना है अपना वोट, लेकिन बाकी लोगों को वोट दिखाना है। What does the 10th schedule state? अब देखिए, पहला RP Act done, yes, RP Act is outside the constitution. Now constitution के अंदर 10th schedule किस चीज को लेकर है? Anti defections. The 52nd constitutional amendment introduced anti-defection law through 10th schedule in 1985. The schedule provides that member of a house, अब साफ साफ यहां सवाल उठेगा ना, इसने पार्टी के खिलाफ वोट दिया है, इसे क्या डिस्क्वालीफाई किया जाना चाहिए? क्योंकि हिमाचल प्रदेश में डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। आप बताइए स्टूडेंट्स, डिस्क्वालीफाई होना चाहिए कि नहीं इस एमएलए को? Let me know in the chat box फटाफट। तो आइए देखते हैं, schedule provides that a member of a house of parliament और state legislature who voluntarily gives up the membership of their political party or votes against the instructions of their party in a house are liable for disqualification. Vote कर दिया खिलाफ में, तो देखिए वोट कर दिया खिलाफ में, और ये वोट करने का कंसेप्ट कौन जारी करता है? विप। ये देखिए, chief of the party in the house, ये देखिए। लेकिन लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स के आधार पर elections of Rajya Sabha are not treated as a proceeding within the legislative assembly. That means anti-defection law के बाहर है राज्यसभा का राज्यसभा का election. 10th schedule does not have any role in Rajya Sabha elections. Is it wrong? Tell me students. So Supreme Court judgment आया था, उसी पर इलेक्शन कमीशन ने जुलाई 2017 में एक स्टेटमेंट जारी किया। स्टेटमेंट देखिएगा, It specified that the provisions of the 10th schedule with respect to voting against the instructions of the party will not be applicable for Rajya Sabha election. Rajya Sabha elections are immune to defections law, anti-defection law. Rajya Sabha election इम्यून, ये देखिए इम्यून टू एंटी डिफेक्शन, ये देखिए लॉ। क्या ये चिंता की बात है? अब आपसे पता है क्या सवाल पूछा जाएगा मेंस में या पर्सनालिटी टेस्ट में? Discuss the need, examine the need of modifying the anti defection law. Nitish Kumar ji का भी मुद्दा उठा, महाराष्ट्र में मुद्दे ही मुद्दे उठ रहे हैं। ओके, इसके पहले अभी हिमाचल प्रदेश में उठा, कर्नाटक में कुछ चल रहा है लफड़ा, सुनने में आ रहा है, पेपर में आया हुआ है। In all this, do you think we need to modify the anti-defection law? Yes. उसमें एक modification, it should also apply to Rajya Sabha elections. आपको ये पुट अप करना है मेंस के आंसर राइटिंग में। The courts have ruled, courts यही बेसिस पर आया है। Supreme Court in Kuldip Nayar versus Union of India case 2006, Kuldip Nayar case note कर लीजिए, ये देखिए Nair case upheld the system of open ballot for Rajya Sabha elections. Open ballot चलेगा, बिल्कुल सही। However, the same case, the court held that elected MLA of political party would not face disqualification under 10th schedule. Rajya Sabha elections immune. इसी केस में आया, कुलदीप नायर केस में। देखिए दो कॉन्ट्राडिक्टरी ओपिनियन सुप्रीम कोर्ट के, देख लीजिए। I hope you are getting it. सवाल यही है, what can be the way forward. अब क्रॉस वोटिंग बहुत कॉमन हो रही है, राज्यसभा इलेक्शंस में भी फाइटिंग चल रही है। Rajya Sabha election should also come under the purview of, I means मेरी तरफ से अगर मेरा ओपिनियन रहेगा, it should also come under the purview of 10th schedule. क्या आप भी मेरी बात से सहमत हैं? मुझे बताइए। ये किसी एक पॉलिटिकल पार्टी या एक इंसान की कहानी नहीं है, ये किसी एक पॉलिटिकल पार्टी या इंसान की कहानी नहीं है। अगर अभी तक इम्यूनिटी दिया गया था तो हटना चाहिए इम्यूनिटी। आप भी एग्री कर रहे हैं? Should the person MLA be disqualified? Tell me. Yes. Why are we giving immunity in Rajya Sabha elections? Why? Because it's an indirect election. क्यों इम्यूनिटी दिया गया वहां पर? हटाया जाए इम्यूनिटी। इलेक्शंस इलेक्शंस होते हैं, they are just, uh, if these type of things happen, they are a blot upon democracy. Yes. तो यही है cross voting consequences, problems in democracy, killing the aspirations of people, going against the will of the people should be looked, looked into, disqualification under 10th schedule. That's it. My opinion. ये देखिए भाई, आप लीडर हैं, आप ही को नहीं पता है कि किसको वोट देना है, जनता को क्या पता होगा। आइए आगे बढ़ते हैं। इंटरनेशनल रिलेशंस का news topic 1, India and its neighbourhood relations में Sri Lanka India relations with China out, the Indian firm in to build Sri Lanka power project. ये देखिए New Delhi had objected to a Chinese energy project at the location and offered to give grant for the initiative instead of loan. ये देखिए, लोन नहीं ग्रांट, पैसा वापस मत करो। श्रीलंका ने कहा ठीक है भाई, पैसा वापस नहीं करने के बाद है तो चाइना वो क्या, सबको हटा देंगे यहां से, पैसा लेकर आ जाइए। देखिए यहां पर तो Chinese energy project northern Sri Lanka से हट गया है, कहां पर? जाफना पेनिनसुला से, ये देखिए, और अब इंडिया वहां चला गया है। ये देखिए three islands of Jaffna peninsula. आज मैप में आपको जाफना पेनिनसुला भी मार्क करना स्टूडेंट्स, देख लीजिएगा। This is the third initiative India backed energy project in Sri Lanka. India Sri Lanka relations, prospects, energy, that's it. आइए आगे बढ़ा जाए, इस कहानी से आगे चला, चला जाए students. Myanmar is now a never ending nightmare says the UN rights chief. ये देखिए यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल, हालत खराब चल रही है म्यांमार की। म्यांमार में आपको पता है स्टूडेंट्स क्या चल रहा है। देखिए यहां पर दिस होल रीजन इंडिया की बाउंड्री पर सगाइंग, ये स्टेट्स इंपॉर्टेंट है इस बार के प्रीलिम्स के लिए। देखिए अरकन आर्मी, चीन एंड रखाइन बेल्ट में, देखिए यहां पर सगाइंग एंड कैचिन में कैचिन इंडिपेंडेंस आर्मी, और देखिए restoration council of Shan state यहां पर शान स्टेट में, और कैरेन नेशनल यूनियन देखिए यहां पर। ये सब प्रोविंसेस इंपॉर्टेंट है। हालत खराब है म्यांमार की। यूएन राइट्स चीफ कह रहे हैं ऑपरेशन 27, ऑपरेशन 2710 के बाद से मिलिट्री जुंटा के खिलाफ में प्रोटेस्ट तेज हो गए और Myanmar is slowly slowly descending into a civil war state. Do you agree? Tell me students. Does it have challenges for India in its neighborhood? Yes. तो challenges for India, यहां से ये सवाल निकल सकता है students. Challenges for India, yes. Next, undersea cable disruption. Undersea cable disruption expose India's crucial telecom vulnerability. ये देखिए, three undersea cables connecting India to global telecom networks, Asia, Africa, Europe one, Europe India gateway and Tata global network. ये देखिए, एक बार देख लीजिए अंडर सी केबल नेटवर्क। ये देखिए स्टूडेंट्स, देख रहे हैं आप, ये under sea optical fibre cables हैं। क्या बात है, optical fibre cables. Recent India ने दो स्टेप्स लिए इसमें, अंडमान निकोबार लिंक करने के लिए और लक्षद्वीप लिंक करने के लिए। देखिए इतना ही नहीं, चेन्नई से दकर, चेन्नई से दकर, दकर कहां है? Senegal, on the west coast of Africa. Chennai से दकर तक इंडिया ने अंडर सी केबल डाला हुआ है पैन अफ्रीका नेटवर्क के लिए। पैन अफ्रीका, ये देखिए।
नेटवर्क प्रोजेक्ट जानते हैं आप लोग इसके बारे में? Tell me students. Under sea cable damage हो रहा है कहां पर? रेड सी में। ये देखिए डैमेज हो गया, हालत खराब है। यूरोप की तरफ जो केबल जा रहा था damaged. Okay, so Red Sea crisis, अभी तक सी के ऊपर परेशानी थी। देखिए समुद्र के ऊपर जहाज यहां जा रहा है, ये देखिए जहाज के ऊपर कार्गो है एंड जहाज के ऊपर परेशानी थी। अभी under sea optical fibre cables में भी परेशानी। नोट कर लीजिएगा, dangers of Red Sea crisis, Strait of Bab el Mandeb, note it down. Is it clear? Tell me students. तो अंडर सी केबल कहां डाला जाता है? हाई सीज में। और हाई सीज के लिए किससे पूछना पड़ता है? United Nation Convention on Law of the Sea के तहत International Sea Bed Authority, Jamaica Kingston. International Sea Bed Authority note कर लीजिएगा स्टूडेंट्स। देखिए आइए आगे बढ़ा जाए, इंडियन इकोनॉमी एंड डेवलपमेंट की तरफ चला जाए। जीएस पेपर थ्री का हिस्सा, topic one grain storage, Financial Express page eleven पर आया है। Government's grain storage facility to go up by 2.6 times. ये देखिए mega storage plan, 70 million tons integrated grain storage facility is coming up in India. Very very important topic students. Agricultural losses will go down. Yes, ये देखिए, सो ग्रेन स्टोरेज नोट कर लीजिए जब इतना ही ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यस, ये देखिए इसका इंपैक्ट क्या पड़ेगा। पहला वेस्ट, फूड वेस्ट रिड्यूस्ड, ये देखिए, yes, buffer stock increased, buffer stock increase can be used, can be used to counter inflation. Yes, ये देखिए जब दाम बढ़ रहे हो तो ये रिलीज कर दिया जाएगा स्टॉक। ये देखिए जैसे भारत दाल, भारत आटा, भारत चावल रिलीज किया जा रहा है। फोर्थ पॉइंट ये देखिए, food processing industries will rise up in the country. Do you agree? ये देखिए industries. Fifth point, carbon emissions will go down, क्योंकि ये फूड वेस्टेज से कार्बन एमिशंस भी होते हैं। क्या बात है, फटाफट पांच पॉइंट्स आपके हाथ में आ गया। ये देखिए कोई यूपीएससी में सवाल पूछेगा, आपके हाथ में ये पांच पॉइंट्स है। Grain storage plan, five advantages. और इसमें पता है भारत सरकार ने क्या कहा है? इसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल पीएसीएस प्ले करेगा, primary agriculture credit societies. Yes, PACS, PACS favourite topic.
एकदम लोकल लेवल का कोऑपरेटिव्स, ये देखिए खुद लोग इस कोऑपरेटिव सोसाइटीज को बनाते हैं। ये देखिए गांव के अंदर, वहां से शुरू होगा स्टोरेज। क्या बात है। Empowered village, if it truly comes into reality, empowered village, yes, PACS, note कर लीजिए स्टूडेंट्स। क्या पीएसीएस आपने सुना हुआ है? टेल मी। और पीएसीएस के ऊपर एक कुरुक्षेत्र मैगजीन से डायरेक्ट क्वेश्चन 2014 मेंस, देखिए क्या लिखा हुआ है। In the villages itself, no form of credit organization will be suitable except the cooperative society. All India Rural Credit Survey. Kurukshetra में ऐसे ही आया था ये statement. Discuss this statement in the background of agriculture finance in India. What constraints and challenges do financial institutions supplying agriculture finances face? How can tech be used to reach and serve the clients? Note कर लीजिएगा, पीएसीएस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल। और ये सब पता है किसके अंदर चल रहा है स्टूडेंट्स? प्रधानमंत्री कृषि संपदा योजना, पीएम के एस, किसान संपदा योजना। ये देखिए, देखिए यहां पर 1 लाख गोडाउन्स बिल्डअप किए जाएंगे पीएसीएस के द्वारा। देखिए क्या बात है, 2000 टन तक स्टोरेज रहेगा हर गांव में, क्या बात है। 70 मिलियन टन टोटल कैपेसिटी रहेगा इंटीग्रेटेड ग्रेन स्टोरेज फैसिलिटीज का। देखिए कोऑपरेटिव सेक्टर में big big thing students, do you agree? Tell me. आज आपका टास्क है भाई पीएसीएस के ऊपर कुछ ना कुछ तो लिखना है आपको। पीएसीएस मल्टीपल रोल्स, सोचिएगा और लिखिएगा, पढ़िएगा और लिखिएगा, मल्टीपल रोल्स, और Answer Writing Group में पुटअप कर दीजिएगा। Tell me the chat box how is the session going on, let me know. Primary agriculture credit societies, Mukesh, agriculture credit में सबसे लोएस्ट लेवल पर ग्रुप्स बनाए जाते हैं, रजिस्ट्रेशन लेना जरूरी है डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव सोसाइटीज के अंडर में, पीएसीएस, दैट्स इट। लोगों का ग्रुप कर्नाटक में, महाराष्ट्र में बहुत तेजी से आगे बढ़े ये ग्रुप्स। इन्हीं ग्रुप्स के अंडर में स्टूडेंट्स शुगर मिल्स हैं, मैं बता दूं आपको। आइए आगे बढ़ते हैं, next topic, farmer protest Punjab. ये देखिए पंजाब की राइस प्लांटेशंस यहां पर चल रहे हैं, सरसों के खेत भी हैं यहां पर, और पंजाब में हालत खराब है। Why Punjab is the epicentre of farmer protest? क्यों फार्मर्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं पंजाब में? आइए देखा जाए इस कहानी को। लाइव मिंट की जुबानी डिटेल्ड कहानी लिखा हुआ है पूरा यहां पे स्टूडेंट्स, ये पूरा लिखा हुआ है पंजाब में क्या-क्या समस्याएं हैं और पंजाब क्यों प्रॉब्लम फेस कर रहा है। आइए इस पूरे प्रॉब्लम्स को एक जगह पर, एक स्लाइड पर ले जाया जाए। Have a look.
Problems in Punjab, farmers debt and suicides have increased. Yes, very important. Farmers के डेट्स बढ़ गए हैं और वो भी क्रॉप्स कोलैप्स, क्रॉप्स खराब होने के कारण। कौन सा क्रॉप? कॉटन। कॉटन की तरफ फार्मर्स बढ़े थे यहां पर और कॉटन क्रॉप कोलैप्स कर गया है, लास्ट तीन साल से कोलैप्स कर रहा है। Problems. Ground water crisis huge, ये आगे दस साल के बाद after ten years it will make agriculture impossible. ये देखिए impossible. Third, Punjab still the largest supplier of rice to central pool. क्यों? क्योंकि rice still offer substantial returns to the farmers. ये देखिए राइस गेहूं से भी ज्यादा एश्योर्ड क्रॉप है, ये देखिए। और क्या राइस में पानी लगता है मुझे बताइए स्टूडेंट्स? और क्या राइस से मीथेन एमिशंस और नाइट्रस ऑक्साइड एमिशंस होते हैं? दो हज़ार बाईस प्रीलिम्स पेपर क्वेश्चन, ये देखिए। नाइट्रस ऑक्साइड कहां से होता है भाई? पानी नहीं रहेगा तब होगा। एंड मीथेन कब होगा? जब पानी रहेगा फील्ड में। देखिए पंजाब में राइजिंग एग्रीकल्चर कॉस्ट भी चल रहा है because of because of rising fertilizers, ये देखिए, and rising pest, unsustainable approach, lack of awareness regarding spices and other crops. Spices का कल्टीवेशन नहीं होता पंजाब में। मध्य प्रदेश, गुजरात से नीचे सारे स्टेट्स में स्पाइसेस भी एक ऑल्टरनेटिव के रूप में देखे जाते हैं, पंजाब में नहीं। और पंजाब के किसान का मैक्सिमम इनकम आता है एमएसपी से। You are dependent upon MSP. इसीलिए students you find the protest in Punjab. Other places farmers they are growing subsistence cultivation they are doing, grow कर रहे हैं, मार्केट के लिए ज्यादा ग्रो नहीं कर रहे हैं क्योंकि छोटे फार्म्स हैं, प्रोडक्शन कम है, and they are not dependent upon MSPs at all. That's it. It's truly said that the protest comes from those who have the maximum to lose. I hope you agree. Tell me. Protest वही करेंगे जिन्हें खोने का डर होता है। यस, यही है कहानी स्टूडेंट्स इस पूरे पंजाब के बारे में पढ़ लीजिएगा इसको, अच्छा रीड अच्छा रहेगा। ये देखिए पूरी कहानी लिखी हुई है। Paddy is a remunerative addiction, आदत लग जाती है पैसे की। पैडी, राइस फील्ड्स, अनसस्टेनेबल। सोचिए कितना सटीक स्टेटमेंट जारी किया यहां पर।
फ्लाइंग इंसेक्ट्स ज्यादा आ रहे हैं, देखिए। आइए आगे बढ़ते हैं students, next topic, topic 4, financial intelligence unit imposes 5.49 crore, आज का न्यूज है, fine on Paytm bank for PMLA lapses, prevention of money laundering act. ये देखिए, तो अभी रिसेंटली पेटीएम पर एक्शन हुआ, पेटीएम पर आरबीआई ने एक्शन लिया। Paytm payment bank, Paytm payment bank, payments bank क्या होते हैं हम लोग, मैंने पढ़ाया है आपको 2 weeks back, I hope you remember, tell me students in the chat box. Payments bank Paytm का बंद करने की बात आई क्योंकि वहां पर एक पैन कार्ड से मल्टीपल अकाउंट्स खोले गए थे। अब एफआईयू कह रहा है कि उस अकाउंट से इलीगल ट्रांजैक्शंस हुए। ये देखिए एफआईयू क्या है, financial intelligence unit India is a central national agency responsible for receiving, processing, analyzing, disseminating information relating to suspected financial transactions to the enforcement agencies and foreign FIUs. ये ईडी को देगा फिर मैसेज, चले जाइए आप। ये देखिए, ये ब्रेन है ईडी का। Financial Intelligence Unit was set up by the Government of India in November 2004. Central National Agency focusing upon suspected financial transactions. ED is the field unit. This is the brains behind it. ये देखिए, It's an independent body reporting directly to the Economic Intelligence Council headed by Finance Minister. Note कर लीजिएगा, एक इंडिपेंडेंट बॉडी है स्टूडेंट्स। ये देखिए इसके रोल्स क्या हैं, देख लीजिएगा यहां पर। बस यही तो था आज की टॉपिक्स में। कैसा रहा सेशन बता दीजिए भाई। एफआईयू, पेटीएम, पंजाब में समस्या, इस आर्टिकल को मैं डिटेल पढ़ा सकता हूं, लेकिन आप पढ़िएगा इसे, बहुत सारी समस्या हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं। यूपीएससी ने सवाल ही पूछा हुआ है राइस वीट क्रॉपिंग सिस्टम का 2021 मेंस में, rice wheat cropping system in Punjab पूछा यूपीएससी ने, मुझे बताइए स्टूडेंट्स। यस, ये देखिए राइस वीट क्रॉपिंग सिस्टम और उसके नेगेटिव पॉइंट्स, ये देखिए। तो ये भी आपने पढ़ा, इसके पहले स्टूडेंट्स आपने पढ़ा दिस पीएससीएस, उसके पहले आपने पढ़ा under sea fibre optic cable, Myanmar में problems, China out India in with a grant to Sri Lanka, उसके पहले आपने पढ़ा राज्यसभा में क्रॉस वोटिंग और क्या क्या कंसेप्ट्स हैं। बहुत इंपॉर्टेंट केस है स्टूडेंट्स, आपने देखा आज Kuldip Nayar versus Union of India case, देख लीजिएगा 2006 का केस है। उसके पहले आपने पढ़ा this EPR, PPP and The international waste pickers day March first, उसके पहले आपने पढ़ा स्टूडेंट्स एलिफेंट्स, ये आज का न्यूज है। Dead calves buried in untrodden paths, study societies in the animals too. उसके बाद सी स्लग, ये भी आज का न्यूज है। एंड देखिए big cats alliance and leopard, Panthera pardus, very important. और उसके पहले टेक्सास पैन हैंडल का वीडियो आपने देखा और बीचेस का सर्टिफिकेशन देखा, ऋषिकोंडा को लेकर न्यूज, सेनेगल को लेकर ये न्यूज, और उसके अलावा ये देखिए पैन हैंडल की कहानी वाइल्ड फायर की। नहीं देखिए भाई मैं बता दूं, एमएसपी लीगल नहीं है, उसी की लड़ाई मच रही है अभी at present. It's not a legal right, let me tell you, got it. तो चलिए एंड करते हैं सत्र आज का स्टूडेंट्स इसी के साथ। धन्यवाद आप सभी लोगों का इस सेशन में आने के लिए। कोई डाउट्स रहे एडमिशन को लेकर triple nine triple eight seven three five four, triple nine triple eight seven three five eight. That's it, take care. Okay Mukesh, semiconductors, I will take up the session, no need to.